नमस्कार, यह वीडियो निपुण लक्ष्य ऐप को यूज़ करने के बारे में है। निपुण लक्ष्य ऐप किस तरह से डाउनलोड करें और सेटअप करें और D.El.Ed trainees DIET led assessment में इसको किस तरह से प्रयोग करके स्कूलों में आंकलन लें, वो यह इस वीडियो से समझा जा सकता है। सबसे पहले निपुण लक्ष्य ऐप को डाउनलोड करने के लिए गूगल प्ले स्टोर पर जाएं और गूगल प्ले स्टोर पर निपुण लक्ष्य ऐप सर्च करके डाउनलोड करें। ध्यान रखें कि यह ऐप सिर्फ एंड्रॉयड फोन्स के लिए है, आईफोन, आईपैड डिवाइसेस पर यह ऐप नहीं डाउनलोड किया जा सकता। इसके बाद निपुण लक्ष्य ऐप को खोलें और जो परमिशन निपुण लक्ष्य ऐप मांगता है ये दें। आगे बढ़ते हुए प्राइवेसी अग्रीमेंट को पढ़ें और उसको नीचे स्क्रॉल करके मैं सहमत हूं पे क्लिक करके आगे बढ़ें। इसके बाद बहुत ज़रूरी है कि आप फ़ोन को खोलें और हाई नेटवर्क एरिया में रहें या वाईफाई जैसे एरिया में रहें ताकि आपके फ़ोन में जितने भी प्रश्न पत्र हैं वो डाउनलोड हो जाएं। यह बहुत ज़रूरी है ताकि आपका फ़ोन जब आप विद्यालयों में जाएं तब बिना इंटरनेट के भी आप आकलन कर पाएं। तो ध्यान रखें कि जब आप फ़ोन को पहली बार खोलें तो जब तक 100% डाउनलोड नहीं हो जाता तब तक आप वाईफाई या हाई नेटवर्क के एरिया में ही रहें। आगे बढ़ते हुए सभी D.El.Ed trainees परीक्षक या एग्जामिनर प्रोफाइल या बटन पे क्लिक करें। इसके बाद आपको फ़ोन नंबर डालने का ऑप्शन दिया जाएगा। अपना फ़ोन नंबर डाल के एक ओटीपी को सत्यापित करें। ध्यान रखें कि आप वही फ़ोन नंबर डालें जो आपके DIET में रजिस्टर्ड है। ये वही फ़ोन नंबर है जो आपने DIET में एडमिशन या एग्जामिनेशन के टाइम पे दिया है। अगर फिर भी आपको ओटीपी नहीं आ रहा है तो दिए गए helpline नंबर पर कॉल करें और उन्हें यह समस्या बताएं कि ओटीपी नहीं आ रहा है और अपने नंबर को दर्ज करवाएं। आगे बढ़ते हुए आपको एक पिन बनाने को बोला जाएगा। अपना पिन बनाइए जो आप हमेशा ऐप को खोलते हुए यूज करेंगे। ध्यान रखें कि अगर आप पिन भूल गए तो आपको फिर से ओटीपी डालने की आवश्यकता होगी। इसके बाद आपका सेटअप अब पूरा हो चुका है। निपुण लक्ष्य ऐप सेटअप के साथ साथ Google Read Along का सेटअप करना भी बहुत जरूरी है। इसके लिए गूगल प्ले स्टोर पे जाएं और रीड अलोंग बाय गूगल नाम का ऐप इंस्टॉल करें। ऐप इंस्टॉल करने के बाद हिंदी प्लस इंग्लिश ऑप्शन को चूज करें। दिए गए प्राइवेसी अग्रीमेंट को पढ़ें और मुझे समझ आ गया पे क्लिक करें। इसके बाद बहुत जरूरी है कि आप Google Read Along ऐप को माइक्रोफोन या रिकॉर्ड ऑडियो की परमिशन दें। अगर ये नहीं दिया जाएगा तो आप आंकलन नहीं कर पाएंगे। इसके लिए दिए गए ऑप्शन में से रिकॉर्ड ऑडियो की परमिशन को वाइल यूजिंग दी ऐप के लिए अग्री करें या फिर अपने सेटिंग्स में जाके माइक्रोफोन परमिशन या रिकॉर्ड ऑडियो परमिशन दें।
इसके बाद learn to read with me करके एक स्क्रीन दिखेगा। आप learn to read with me बोलेंगे तो स्क्रीन में तारे नजर आएंगे। इससे सुनिश्चित हो जाएगा कि आपने माइक्रोफोन परमिशन दे दी है और आपका ऐप ऑडियो रिकॉर्ड कर पा रहा है। इसके बाद हरे बटन को दबा के आगे बढ़ें। Google read along app setup करने के बाद बहुत ज़रूरी है कि आप बाएं हाथ पे ऑप्शंस बटन पे क्लिक करें और पार्टनर कोड ऑप्शन पे क्लिक करें। कुछ इस तरह की स्क्रीन आपको दिखाई देगी। पार्टनर कोड में आप यूपी प्रेरणा पार्टनर कोड जोड़ें। ये बहुत ज़रूरी है ताकि Google Read Along app में आप रजिस्टर कर पाएं कि Uttar Pradesh के निपुण भारत मिशन में आप आंकलन कर रहे हैं। इसके लिए यूपी प्रेरणा पार्टनर कोड डालना बहुत ज़रूरी है। कुछ इस तरह से आपका रीड अलोंग ऐप और गूगल ऐप इंस्टॉल हो चुका है। अब आप सेटअप करने के बाद आंकलन करने के लिए तैयार हैं। आंकलन करने के लिए जब आप विद्यालयों में जाएंगे तो अपनी प्रोफाइल के बाद आप नया आंकलन शुरू करें बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप जो भी विद्यालय में हैं उस विद्यालय का यूडाइस कोड डाल के उस विद्यालय को सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विद्यालय का यूडाइस कोड डाल के सर्च नहीं करना चाहते तो उसके अलावा आप जनपद सेलेक्ट करके, ब्लॉक सेलेक्ट करके, न्याय पंचायत सेलेक्ट करके छोटी सूची में से अपना विद्यालय चूज कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन आपके पास हैं, या तो आप यूडाइस कोड डाल के विद्यालय का नाम सर्च करें या फिर आप जनपद, ब्लॉक और न्याय पंचायत डाल के छोटी सूची में से विद्यालय का चयन करें। इसके बाद आपको ऑप्शन दिखाई देगा कि आप कौन सी कक्षा का आंकलन करने वाले हैं। तो क्योंकि दो DIET के स्टूडेंट एक स्कूल में जा रहे हैं और आपको 30 बच्चों का आंकलन करना है, हर कक्षा में 10 बच्चों का आंकलन, तो जो DIET के ट्रेनीज हैं वो क्लासेस अपने आप में डिवाइड भी कर सकते हैं। आप ऐसे डिसाइड कर सकते हैं कि आप कक्षा एक का आंकलन करेंगे, आपका पार्टनर कक्षा दो का आंकलन करेगा, उसके बाद आप दोनों साथ में आधे आधे आंकलन करेंगे कक्षा तीन के। ये आप अपनी मर्जी से डिसाइड कर सकते हैं। पर ये ध्यान रखिए कि ये बहुत जरूरी है कि आप 10 बच्चों का आंकलन हर कक्षा में करें, यानी हर विद्यालय में 30 बच्चों का आंकलन होना है, 10 बच्चों का आंकलन हर कक्षा में करना है। कक्षा चूज करने के बाद आपको दिखाया जाएगा कि निपुण लक्ष्य में किस तीन दक्षताओं पर आंकलन होने वाला है। यह दक्षताएं हैं अनुच्छेद का प्रवाह से पाठ करना, अनुच्छेद को पढ़कर 75% प्रश्न हल करना और इसके अलावा कुछ जोड़ घटाव या मल्टीप्लिकेशन के सम्स भी दिखाई देंगे। कुछ इस तरह से दक्षताएं दिखाई देती हैं। सबसे पहले आंकलन शुरू करने से पहले आपको शिक्षक से बात करनी है। आपको टीचर जो शिक्षक उस क्लास में है उनसे बात करके यह पता करना है कि वो उस हफ्ता में, उस सप्ताह में आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका जो टीचिंग गाइड उनको दी गई है उसके अनुसार आ, क्या वो पढ़ाई करा रहे हैं, क्या शिक्षण कार्य उसके अनुसार कराया जा रहा है, ये आप उनसे पूछेंगे। आप उनसे पूछेंगे कि आप संदर्शिका प्रयोग कर रहे हैं, अगर वो बोलेंगे हाँ या ना तो ये आप ऐप पर ही दर्ज कर सकते हैं। उसके अलावा आप उनसे पूछेंगे कि अगर संदर्शिका का प्रयोग कर रहे हैं तो उसके अनुसार वो किस सप्ताह का शिक्षण कार्य करा रहे हैं, और ये भी आप ऐप में दर्ज करेंगे दूसरे वाले ऑप्शन, दूसरे वाले क्वेश्चन में। तीसरा प्रश्न आप शिक्षक से ये पूछेंगे कि वो संदर्शिका के अनुसार अगर पाठ कराए करा रहे हैं तो वो उसके अलावा शिक्षण योजना के चरणों के अनुसार कराया जा रहा है, है या नहीं। ये भी जो टीचर का रिस्पॉन्स होगा हाँ या ना, ये भी आप ऑप्शन में भरेंगे। यह ऑप्शन भरने के बाद शिक्षक से बात करने के बाद अब आप आंकलन करने के लिए तैयार हैं। आंकलन करने के लिए यह ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि जो आप 10 बच्चों का आंकलन कर रहे हैं वो आप रैंडम सिलेक्शन से उन 10 बच्चों का आंकलन करें। यह रैंडम सिलेक्शन करने के लिए आप कुछ अलग-अलग चीजें कर सकते हैं। आप ऐसे डिसाइड कर सकते हैं कि अगर बच्चे सब कक्षा में बैठे हैं तो आप रैंडमली बच्चों को सेलेक्ट करें। आप ये भी डिसाइड कर सकते हैं कि जो कक्षा में अटेंडेंस रजिस्टर है बच्चों का उसको आप देखें और हर ऑल्टरनेट बच्चे का आप assessment लें, या आप उस रजिस्टर को देखें और आप डिसाइड करें कि पहले आप नंबर वन बच्चे का रजिस्टर का आकलन करेंगे रजिस्टर के अनुसार, उसके बाद आप नंबर तीन बच्चे का आकलन करेंगे, उसके बाद आप नंबर छह बच्चे का आकलन करेंगे। तो रैंडम assessment किस तरह से हो यह आप कक्षा में डिसाइड कर सकते हैं। विभाग द्वारा आपको यह सजेशन दिया जाता है कि आप अटेंडेंस रजिस्टर खोलें और हर तीसरे बच्चे का आकलन करें, यानी पहले आप रोल नंबर वन का आकलन करें, उसके बाद रोल नंबर फोर का आकलन करें, उसके बाद रोल नंबर सेवन का आकलन करें, और इस तरह से आप रैंडमाइज करके आकलन करते जाएं ताकि सिर्फ कुछ बच्चों का आकलन ना हो, जो दस बच्चे को आकलन होने वाला है वो रैंडम सिलेक्शन प्रोसीजर से वो आकलन करा जा सके। आगे बढ़ते हैं। आकलन में एक पोर्शन ओरल रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का है जो Google Read Along ऐप पे किया जा सकता है। इससे हम देखते हैं कि बच्चे प्रवाह से अनुच्छेद को पढ़ पा रहे हैं या नहीं। इसके लिए बहुत जरूरी है कि जब जब आपके फोन में Google Read Along ऐप का अनुच्छेद दिखे तो वो फोन आप बच्चों के बहुत पास रखें ताकि बच्चे अच्छे से अनुच्छेद को पढ़ पाएं और जोर जोर से बोल पाएं ताकि फोन उसको रिकॉर्ड कर पाए। यह बहुत जरूरी है कि फोन उनको अच्छे से रिकॉर्ड कर पाए कि बच्चे क्या बोल रहे हैं। जैसे जैसे बच्चे बोलते जाएंगे वैसे वैसे ही अनुच्छेद में कुछ इस तरह से तारे नजर आते जाएंगे और अनुच्छेद का रंग नीला होते जाएगा। इस तरह से हमें दिखाई देगा कि बच्चा अनुच्छेद पढ़ पा रहा है और कितनी एक्यूरेसी से, कितने सही प्रवाह से वो पढ़ पा रहा है। अनुच्छेद पूरा होने के बाद सारे तारे इकट्ठा हो जाएंगे कुछ इस तरह से और यह अनुच्छेद बंद हो जाएगा। इसके बाद अगला आकलन शुरू होगा। अगला आकलन जैसे इसमें दिखाया जा रहा है, अनुच्छेद पढ़ के बच्चों को कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे, ऐसा आकलन होगा। इसके लिए बहुत जरूरी है कि बच्चे अच्छे से अनुच्छेद पढ़ पाएं, या तो आप उनको अपने फोन से पढ़ा सकते हैं या आप खुद ही बोलकर उनको यह अनुच्छेद बता सकते हैं क्या है, और उसके बाद आप नीचे गए दिए गए प्रश्न बच्चों से पूछेंगे।
जैसे यहाँ पे अनुच्छेद दिया गया है चीकू और मीतू गिलहरी के बारे में, तो पहले बच्चे ये अनुच्छेद को पढ़ेंगे या आप उन्हें ये पढ़ के सुनाएंगे। उसके बाद चीकू और मीतू के दिए गए क्वेश्चंस को आप उनसे पूछेंगे, एक एक करके ये प्रश्न पूछेंगे। इसके अनुसार बच्चे अगर सही उत्तर दे देते हैं तो आप तो आप यहाँ पे डालेंगे कि बच्चे ने सही उत्तर दिया। अगर बच्चा गलत उत्तर देता है तो आप डालेंगे बच्चे ने गलत उत्तर दिया। अगर बच्चा कोई उत्तर नहीं दे पाता है तो ये भी डालना बहुत जरूरी है कि बच्चे ने कोई उत्तर नहीं दिया। ध्यान रखें, इसमें आप बिल्कुल एक्यूरेसी से ही आंसर डालें कि बच्चों ने सही आंसर दिया है या गलत आंसर दिया है। D.El.Ed trainees एक निष्पक्ष आंकलन करने के लिए स्कूलों में विजिट कर रहे हैं, इसलिए बहुत जरूरी है कि आप पारदर्शिता से और ऑनेस्टी से ये आंकलन करें और बिल्कुल सही उत्तर एक्यूरेटली निपुण लक्ष्य ऐप में दर्ज करें। इसके अलावा अगला सेक्शन मैथ्स के बारे में हो सकता है, जिसमें जुड़ाव, घटाव व मल्टीप्लिकेशन के कई प्रश्न दिखाए जा सकते हैं। यह प्रश्न भी आप बच्चे को प्रश्न बताएं, बच्चे पेपर पे या अपने हाथों से ये प्रश्न का कैलकुलेशन कर सकते हैं और जो भी वो उत्तर दें, अगर वो सही उत्तर दें तो सही उत्तर दर्ज करें और अगर गलत उत्तर दे रहे हैं तो ये दर्ज करें कि वो गलत उत्तर दे रहे हैं। कुछ इस तरह से हमारे अलग अलग आंकलन होने के बाद आंकलन समाप्त हो जाएगा। एक बच्चे का आंकलन जब समाप्त होगा तो कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखेगी जिसमें दिया जाएगा कि आकलन समाप्त हो गया है पहले एक विद्यार्थी के लिए। अब आप आ, के पास दो ऑप्शन दिखाए जाएंगे कि आपको अगले विद्यार्थी का परीक्षण लेना है या आपको परीक्षण समाप्त करना है। इसमें आप पहले बटन पे क्लिक करें, अगले विद्यार्थी का परीक्षण लें। इस तरह से जैसे ही एक एक करके आकलन होते जाएंगे आप एक और बच्चे का आकलन लेंगे। इस तरह से 10 बच्चों का आकलन लेना बहुत जरूरी है। जब 10 बच्चों का आप, आप आकलन ले लेंगे तब आप परीक्षण समाप्त करें बटन पे क्लिक करेंगे। इसी तरह से जैसे अब आपने दूसरे बच्चे का आकलन ले रहे हैं तो दूसरे बच्चे का भी आकलन लिया जाएगा। जब दूसरे बच्चे का भी आकलन खत्म हो जाए तो आप फिर से क्लिक करेंगे इस बटन पे कि अगले विद्यार्थी का परीक्षण। ऐसे ऐसे करके जब 10 बच्चों का आकलन पूरा हो जाए तो आप क्लिक करें परीक्षण समाप्त करें बटन पे। जैसे जैसे आपका आकलन पूरा हो जाएगा, जब 10 बच्चों का आकलन आप पूरा कर लेंगे तो कुछ इस तरीके का स्कोर कार्ड दिखाया जाएगा आकलन समाप्त होने पे। उसमें यह दिखाया जाएगा कि जो 10 बच्चों का आकलन लिया गया उनमें से कौन से विद्यार्थी निपुण आए और कौन से विद्यार्थी निपुण नहीं आए। यह डेटा जैसे ही आपका आकलन शुरू होगा विभाग द्वारा निपुण लक्ष्य ऐप पे सेव भी हो जाएगा। यह ध्यान रखें कि अगर आप ऑफलाइन कंडीशन में हैं तो फिर डेटा उसी टाइम पे अपलोड नहीं होता है। इस तब इस समय पे आप ये ध्यान रख सकते हैं कि वो डेटा आपके फोन पर सेव हो चुका है। जब आप वापस वाईफाई या हाई नेटवर्क एरिया में आएंगे तो आप डेटा अपलोड करें बटन पे क्लिक कर सकते हैं और डेटा उस टाइम पे वापस सर्वर पे अपलोड कर दिया जाएगा। कुछ इस तरह से आप विद्यालयों में विजिट करके D.El.Ed trainees आकलन ले सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रश्न हो तो आप दिए गए helpline नंबर पे कॉल करें। धन्यवाद।